दोस्तों, एक बार फिर Maldive Bharat की ओर झुकता हुआ नजर आ रहा है।
भाई एक बड़ा कंट्री है, एक ताकतवर कंट्री है, वो आपको जो है वो एड भी देता है आपको। ये बिल्कुल ऐसे ही लगता है कि जिस तरह पाकिस्तान में एड ली जाती है अमेरिका से।
इसने बदतमीजी करी Bharat के साथ, Bharat के प्रधानमंत्री के साथ। तब Bharat ने बोला कि ठीक है, हम तुम्हें इतना दे रहे थे, तुम 300 गुना ज्यादा दो, तुम खुश रहो, तुम चिंता मत करो यार, कभी ना कभी तो तुम्हारे अकल आएगी, है ना। लेकिन ये नमक हराम ऐसा है मोहम्मद मुइज़ू, इतना बड़ा नमक हराम आदमी है ये कि इसने सब कुछ तो लपेट लिया।
इसके बावजूद भी Maldive की नई सरकार का चीन की ओर झुकाव Maldive का इतना ज़्यादा नुकसान करा बैठा है कि अब Maldive Bharat के साथ किसी भी कीमत पर जुड़ना चाहता है।
चाइना के गुण गा रहा है और फिर जब माफी मांगनी पड़ी, जब माफी मांगनी पड़ी तो दोस्तों इस बंदे ने मूसा ज़मीर को भेजा अपने फॉरेन मिनिस्टर को।
यह है इंडिया। इंडिया ने जो जो कमाल करके दिखा दिया कि Maldive वालों को बता दिया मिन्नतें तरले काड़ा Maldive.
लेसन है कि बगैर सोचे समझे एक दूसरे के खिलाफ कोई ऐसी लफ्जी जंग ना छेड़ दें कि बाद में आपको पछताना पड़े।
तो ये जो कुछ मतलब कंट्रीज को ये वाला जो है ना अपना एटीट्यूड बदलना चाहिए। देखिए मालदीव्स को जब ये पता है कि भाई हमारा गुजारा इंडिया के बगैर नहीं है,
उसकी बेइज्जती करी डॉक्टर Jaishankar ने, खूब खाल उतारी उसकी अच्छी तरीके से, जैसे आलू छीलने वाला होता है ना, पोटैटो पीलर होता है।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Maldive और Bharat के संबंध में इस साल की शुरुआत से ही खटास देखी जा रही है। Maldive की सत्ता में आने के बाद ही मोहम्मद मुइज़ू चीन के करीब होने लगे थे, लेकिन अब एक बार फिर Maldive Bharat से रिश्ते सुधारने में लग गया है, क्योंकि एंटी Bharat नारे लगाकर सत्ता में तो मुइज़ू आ गया, लेकिन Bharat से जो इनका इकोनॉमी चलती थी वो आज बैठ गई। और जब चीन के पास मदद मांगने को Maldive पहुंचा तो चीन ने लात मारकर वापस भेज दिया। जब से भारतीयों ने Maldive को बॉयकॉट किया है तब से Maldive की टूरिस्ट इंडस्ट्री डूब गई है, जो कि एक लौता इंडस्ट्री था जो Maldive को पैसा बना के देता है। अब Bharat को फिर से मनाने के लिए, अपनी इकोनॉमी बचाने के लिए Bharat के ghutno par आ गया। Maldive ने कहा कि वह भारतीय Ru-Pay सेवा शुरू करेगा। इसके लॉन्च की तारीखों का ऐलान अभी तक नहीं किया गया है। मोहम्मद मुइज़ू की सरकार एक वरिष्ठ मंत्री ने कहा है कि इस कदम से Maldive करेंसी को बढ़ावा मिलेगा और ये भी कहा कि अगर Bharat ने नाराजगी खत्म नहीं की तो हम बर्बाद हो जाएंगे। आखिर Maldive ghutno par आ ही गया और भारतीयों को लुभाने के लिए इंडियन Ru-Pay पेमेंट सुविधा शुरू करने जा रहा है। आइए हम पूरी वीडियो देखते हैं।
नालायक, निकम्मा, निठल्ला, अगर उसको कोई पैसे देने लगता है तो उसको लगता है कि उसकी वही औकात हो गई है जो पैसे देने वाले की है। और उसको पूरा पूरा कॉन्फिडेंस था चाइना पे कि हम Bharat से पंगा लेंगे और Bharat कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि पीछे खड़ा है चीन। हम Bharat को आंख दिखाएंगे, Bharat बोलेगा अच्छा अच्छा अच्छा, आप मालदीव्स हैं, आप तो चाइना का हिस्सा हैं, हम आपके साथ पंगा कैसे ले सकते हैं भाई, हम आपको जवाब कैसे दे सकते हैं।
बहुत इंडिया आउट कैंपेन करी, पैसे पकड़े, इसने पैसा बाहर भी भेजा, इसने चोरी का, करप्शन का, you know, bribery का बहुत पैसा लिया मोहम्मद मुइज़ू ने, इसकी कैबिनेट ने बहुत मोटे पैसे इन्होंने कमाए। लेकिन उसके बाद हुआ क्या, व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड? धीरे धीरे इनको ऐसा लगा कि शायद चीन इतना अच्छा दोस्त नहीं है जितना चीन बोलता है। हाँ, पर्सनल बेनिफिट दे सकता है चीन आपको, मोहम्मद मुइज़ू कितना चाहिए, ये लो 50 मिलियन, ये लो 100 मिलियन डॉलर, जाओ ऐश करो। लेकिन मालदीव्स के लिए चीन वो नहीं करेगा। चीन ने इनके 38 टापू हथिया लिए, साइन करवा लिया, 38 टापू ले लिए चीन ने। चीन ने बोला कि ये हमें दे दो, हम इधर अपने अपने होटल बनाएंगे। आपको लगता है चीन को जरूरत है होटल बनाने की, वो भी मालदीव्स में? चीन इतना गया गुजरा है? नहीं, चीन को बेसिस चाहिए थे इंडिया के ऊपर स्पाइंग करने के लिए। अब उन होटल्स में लोग तो आएंगे, बाद में इंडिया के भी लोग आएंगे जब हालात ठीक हो जाएंगे मालदीव्स और Bharat के बीच में। लेकिन वहां पे स्टाफ रहेगा चाइनीज, वहां पे कंट्रोल रहेगा चाइनीज का, और उन आइलैंड्स में होटल के बाहर क्या एक्टिविटी होती है, उनको तो जमीन चाहिए ना इंडिया के बगल में, उनको जमीन मिल गई इंडिया के बगल में। अब मोहम्मद मुइज़ू कहता है इतना लोन ले लिया, भैया एक काम करो, लोन को ना थोड़ा सा आगे बढ़ा दो यार, अभी हमारी इतनी औकात नहीं है कि तुम्हारी किश्त दे दें, क्योंकि तुमने हमें लोन इतना भारी दे रखा है, कर्ज इतना भारी दे रखा है, उसकी किश्त चुकाने की औकात नहीं है। तो चीन ने बोला कि औकात नहीं है तो बेटा पैसे मांगे क्यों थे तुमने? चाइना ने लोन को रिस्ट्रक्चर करने के लिए मना कर दिया। जबकि इसी चाइना ने बोला था जब मोहम्मद मुइज़ू गया था ना कटोरा हाथ में लेके चीन को कि दे दे अल्लाह के नाम पे, तब चाइना ने बोला था कि हम सोचेंगे रिस्ट्रक्चरिंग के बारे में। फिर सोच के चाइना ने बता दिया कि तुम गरीबों से मुंह नहीं लगते, जाओ भागो यहां से, हट, कोने में डाल दिया चाइना ने। अब परेशानी में आ गया मालदीव्स। फिर उसको याद आई Bharat की, है ना, फिर Bharat की याद आई। ये देखो, Maldives will very soon launch India's RuPay service, वो are you पे होता है ना रुपे, वो सर्विस लॉन्च करेगा। और इससे उसको लगता है कि मालदीवियन रुफिया, जैसे हम लोग रुपया बोलते हैं, रुफिया बोलते हैं वो लोग, F I double A, Maldivian rufiyaa, ये और मजबूत होगा, ऐसा उनको, ऐसा उनका मानना है। और ये कह रहे हैं कि मालदीव्स के फॉरेन मिनिस्टर मूसा ज़मीर जब Bharat आए थे 8 और 10 मई को, तो इंडिया ने एक्सटेंड करा था, जो ट्रेजरी बिल लिए थे वो इनको वापस देने थे 50 मिलियन। इंडिया ने बोला कोई बात नहीं, आप और एक साल के लिए रख लो, तो वो भी लेकर चला गया ये मूसा ज़मीर, जो वहां का फॉरेन मिनिस्टर है मालदीव्स का। और इसके अलावा इन्होंने ये भी कर दिया कि अब इंडिया को बोला कि रुपए यानी कि इंडिया के रुपए में पेमेंट हो जाएगी, वो इंटरफेस इनको चाहिए। मैं ये कह रहा हूं कि यार चाइना इतना बड़ा पार है, चाइना ने मदद नहीं करी मालदीव्स की।
चाइना ने बिल्कुल मदद नहीं करी। और ये मालदीव्स वाले, ये अगर ऊपर देखें, बिल्कुल मालदीव्स के ऊपर, ऊपर पाकिस्तान है, राइट? अगर ऊपर देखें पाकिस्तान है, इधर साइड में देखें नीचे तो श्रीलंका है। ये ना ऊपर देखते हैं ना नीचे देखते हैं, ये कहीं नहीं देखते यार। इनको नहीं पता है कि कितना बेड़ा गर्क हुआ है हर उस मुल्क का जिसने चाइना से इन्वेस्टमेंट करवाई है, जिसने चाइना से पैसे लिए। इसके पहले वाले मेजरली लाइट में हमने क्या बोला था? बिक गया रिकोडिक, 15% सऊदी अरब खरीद के ले जा रहा है रिकोडिक का, बिक गया। और बोलो, बिक गया। धीरे धीरे करके पाकिस्तान के बर्तन बिक रहे हैं। क्या मालदीव्स को पाकिस्तान नहीं देखता? नेपाल में क्या बुरे हाल हो रहे हैं, क्या मालदीव्स को वो नहीं देखता? क्या बांग्लादेश में किस तरीके से चाइना ने अनड्यू प्रेशर डाल रखा है, क्या उनको ये नहीं दिखता? क्या श्रीलंका का किस तरीके से पूरे पोर्ट एयरपोर्ट बर्बाद कर दी, इकोनॉमी बर्बाद कर दी, डिफॉल्ट कर गया श्रीलंका, वहां के प्रेसिडेंट को भागना पड़ा, एक प्राइवेट प्लेन लेके, प्राइवेट जेट लेके वहां का राष्ट्रपति भाग गया, लोग घुस गए, लोगों ने सड़क पर घसीटा है, मंत्रियों को पीटा है, मारा है। क्या ये नहीं देखा? You don't see any of this. आपने बोला कि मेरी जेब में पैसे आ रहे हैं, आने दो यार, मजा आ जाएगा, मैं सिंगापुर में एक फ्लैट लूंगा, मैं लंदन में एक घर लूंगा, मैं दुबई में एक बंगला लूंगा। ये ले लिया बंगला। अब देखो, फिर भी Bharat मदद कर रहा है। देखिए मैं आपको बताता हूं, Bharat ने मालदीव्स को 2023-2024 में Bharat ने मालदीव्स को 770.90 करोड़ रुपए दिए, करोड़ रुपए दिए इन एड, यानी कि दान है ये, ये लोन नहीं है, ये दान है, ये मालदीव्स को वापस नहीं करना है। इसके पहले Bharat ने एक सौ तिरासी दशमलव एक छह करोड़ दिए थे, यानी कि 300% तिगुना पैसा दे दिया। करी इसने बदतमीजी करी Bharat के साथ, Bharat के प्रधानमंत्री के साथ। तब Bharat ने बोला कि ठीक है, हम तुम्हें इतना दे रहे थे, तुम 300 गुना ज्यादा दो, तुम खुश रहो, तुम चिंता मत करो यार, कभी ना कभी तो तुम्हारे अकल आएगी, है ना। लेकिन ये नमक हराम ऐसा है मोहम्मद मुइज़ू, इतना बड़ा नमक हराम आदमी है ये कि इसने सब कुछ तो लपेट लिया, चाइना के गुण गा रहा है, और फिर जब माफी मांगनी पड़ी, जब माफी मांगनी पड़ी तो दोस्तों इस बंदे ने मूसा ज़मीर को भेजा अपने फॉरेन मिनिस्टर को।